अससलाम अलेकुम वेलकूम टोमरानारिफट्ईक चैनल आज मैंसरे एक नहीं वीडियो लेक राए और आज की वीडियो में मैं आपको ड्राइवर्स करना से खाऊंगा कि आपने विंड़ोज के ड्रैवर किसटरा से करने हैं जैसे कि मैंने आपको एक पहली वीडियो में बताया था कि अगर आप अपनी Windows कर रहे हैं न्यू तो आप अपनी Windows को जो ड्रैवर्स हैं उनका एक backup बना लें, backup folder और उसको जो है बड़ा easy हो जगा आप जब उसका backup बना लेंगे अपने drivers का उसको restore करना बहुत easy हो जगा लेकिन अगर आपका आपने backup नहीं बनाया तो फिर भी परिशान होने वली बात नहीं है आप यह मेरी वीडियो को पूरा देखें और like, share और subscribe जरूर करें तो यह है कि जैसे ही मैं देखें आपको drivers दखार हो यह मेरे कुछ drivers missing है मैंने new window की है तो मेरे कुछ drivers missing है तो इसका यह solution है कि हम अपना browser को open करेंगे अपना Google Chrome को open करेंगे और यहां पर हम जो है लिखेंगे driver pack solution यह इसका जो है वो बहुत इदबर्दस हल है आप इसको जो है जो सबसे पहले website आएगी उसको open करेंगे और यहां पर लिखायागा install all required drivers एक तो आप यह कर सकते हैं एक दूसरा है थोड़ा से नीचे आएंगे तो लिखा होगा other driver pack version इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर जो सबसे राइट वला option हो लिखा होगा driver pack offline full यह तक्रीबन 40GB का जो है वो size होगा इसका लेकिन इसमें यह होता है कि totally जितने drivers होते हैं आपके Windows 7, 8, XP जितनी भी Windows 10, Windows 11 सबके जो drivers हैं वो इसमें ह होते हैं अगर आप यह folder कर लेंगे मतलब यह वाला पूरा कर लेंगे पैक तो यह भी good है नहीं तो जो उसका दूसरा तरीका है जो मैं करूंगा भी वह भी मैं आपको दखा देता हूं हम जो है सबसे पहले वाले option को क्लिक करेंगे install all required drivers तो इसको हम जो है वो download करके इसको install कर लेंगे अपने computer में तो यह हमारी जो है installing पर लग चुका है यह थोड़े से time में जो है install हो जागा उसके बाद मैं आपको इसका तरीका भी मता दूँगा आपने किस तरह से अपने drivers को install करना है बाकि यह है कि यह खुद से जो है वो सार software को तो सबसे पहले वाली option जो आएगी हमने उस पर क्लिकनी करना जो second option होगी हमने उस पर क्लिक करना है और जगर हम first option पर क्लिक करेंगे तो यह अपनी मरजी से कुछ fall to apps वगरा भी होती है और अपनी मरजी से software वगरा होती है वो खुद से यह install कर देगा सब कुछ drivers भी कर द सकते हैं जो हमें नहीं चाहिए वो हमें unselect कर सकते हैं तो इसमें आप second number पर देख रहे होंगे जैसे left side पे तो यह हमारे पास यह software भी दे रहा है यह Chrome browser, Firefox browser और Utrend यह वो सब कुछ तो जो चीज़े हमें नहीं चाहिए होंगी उनको हम unselect कर देंगे तो जैसा कि मुझे दिया है तो यह हमारे जो drivers है वो install होने लगे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं और मैंने आपको साथ ही दखा रहा हूं कि यह जो मेरे device manager में जो मेरे drivers missing थे वो जैसे जैसे हमारे यह नीचे से drivers install होते जाएंगे हमारे जो missing driver से यह जो error आ रहा था यह भी हमारा मसला जो हो हो जाएगा और हमारे जो windows के drivers हैं वो completely install हो जाएंगे तो एक यह जो method है यह बहुत easy है और बहुत ही असान है तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाजमी लाइक करें और मेरे चैनल को share करें सबस्क्राइब करें यह हमारे जो drivers हैं वो तक्रीबन हो हो चुके हैं अब यह जो कह रहा है कि अपना आप सिस्टम को जो है वह एक दफ़ा रिस्टार्ट कर लें यह recommended है ज़रूरी है कि आप एक दफ़ा जो है अपने system को एक दफ़ा रिस्टार्ट कर लें ताक कि आपकी जो drivers वगा रहा हैं वो windows के वह प्रॉपर्ली वर्क करें तो यह मैं एक दफ़ा आपको दबारत दखा रहा हूं हमारे सारे drivers हो चुके हैं तो यह थी आची वीडियो थैंक यू पर वाचिंग लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर में चैनल इम्रान अरिफ टेक